Sir, heavy fluctuation समझ में नहीं आ रहा है। What does the graph say? Stocks are going up. Stocks are going down.
Good morning friends, welcome once again to Nifty analysis from tradingfab.in। आज 19 मार्च 2020 थर्सडे है, सुबह के 8:21 हो रहे हैं। थर्सडे है, वीकली एक्सपायरी का दिन है और मार्केट में काफ़ी पैनिक भरा माहौल इस समय दिखाई दे रहा है। जो मेजर सपोर्ट है 100 EMA का मंथली चार्ट में 61.8% का फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल 9000 के करीब था, वो भी कल इसने आसानी से तोड़ दिया। और जो लास्ट वीक जो लो बनाया था nifty इंडेक्स ने 8555 का, वो भी ब्रेक करके उसके नीचे क्लोज हुआ है। तो अनसर्टेनिटी बना हुआ है पूरे दुनिया भर में। ये जो वायरस का अटैक है ये कब रिकवर होगा ये कहा नहीं जा सकता। इंडिया में भी हर रोज़ नए केसेस मिल रहे हैं, तो जो नंबर है पेशेंट्स का, Corona Virus पॉजिटिव पर्सन्स का, वो बढ़ते जा रहा है। इसका हल जल्द से जल्द जब तक ना आए, जब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से कोई पॉजिटिव खबर नहीं आती है, तब तक ये यहाँ पर अनसर्टेनिटी, पैनिक यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। यूएस में भी देखें तो 150 डेथ्स हो गए, 8000 के ऊपर Corona Virus केसेस वहाँ पर भी मिले। कल यूएस मार्केट में भी काफ़ी ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली। तो ये पैनिक भरा माहौल है। तो गवर्नमेंट के तरफ से हो सकता है कि short selling का ये जो फंडा है ये कुछ दिनों के लिए हो सकता है बैन हो। तो जो अपनी पोजीशंस बना के रखे हैं short selling में, तो वो ज़रा ध्यान दे, कॉशियस रहिए। तो कुछ गवर्नमेंट स्टेप भी उठा सकती है। आज शाम को प्राइम मिनिस्टर मोदी पूरे देश को संबोधित करेंगे। तो यहाँ से अगर जब तक ये जो दिन ब दिन यहाँ पर एक एक पेशेंट्स मिल रहे हैं, उनका ये जो रेट है ये जब तक कम नहीं आता तब तक ये सिचुएशन पैनिक यहाँ पर दिखाई दे सकता है। और कोई लोग और भी ऐसे हैं जो इसकी सीरियसनेस को अभी तक नहीं समझ रहे, तो अपील है लोगों से कि कुछ दिन एटलीस्ट 7 से 10 दिन अपने घरों में ही रहें, ज़्यादा करके अगर ज़रूरी काम हो तो ही बाहर निकले, क्योंकि ये काफ़ी तेज़ी से फैलता है। अगर 10-15 दिन प्रिकॉशंस नहीं लेंगे तो उसके बाद में पूरे साल भर भी अगर बंद रखेंगे तो भी उसका फ़ायदा नहीं होगा। तो लोगों से अपील है कि अभी थोड़ा सा प्रिकॉशन ले ले, इसको हराना है इस Corona Virus को, ताकि हमारी डेली जो रूटीन है वो फिर से एक बार यहाँ से स्टार्ट हो। तो दुनिया भर के बॉर्डर सभी सील है, पैनिक सिचुएशन बना हुआ है। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ short selling यानी सेलिंग का ही व्यू बना के रखें। हर एक बड़े बाउंस बैक पे। सेलिंग अपॉर्चुनिटी को देखें, जब तक हायर बॉटम्स नहीं बनते, जब तक प्राइस एक्शन में प्रॉपर बुलिश पैटर्न नहीं बनता, तब तक यहाँ से लॉन्ग पोजीशन बनाना काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है। तो सबसे पहले कल के एनालिसिस का क्विकली रिव्यू करते हैं। ये कल का पिक्चर है, यानी 18 मार्च आफ्टर मार्केट आवर्स ये पिक्चर लिया हुआ है। कल का ये जो ब्रेकडाउन लेवल था 8912 के पास, अगर कल का आपको वीडियो देखना है तो यहाँ ऊपर आए बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो ये जो ब्रेकआउट लेवल था 9096 के पास, ऑलमोस्ट nifty इंडेक्स इसी के पास ओपन हुआ और टुवर्ड साउथ की तरफ ये मूव हुआ। तो ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक होने के बाद एग्जैक्ट फर्स्ट टारगेट हमारा 8815 ये यहाँ पर अचीव हुआ, जो कि S1 के पिवट पॉइंट के जस्ट ऊपर था। और यहाँ ही एक्यूरेट इसने सपोर्ट लेके एक बाउंस बैक दिखाने की कोशिश की। हालांकि ब्रेकडाउन लेवल के पास इसने फिर से रेजिस्टेंस फेस किया और टुवर्ड साउथ की तरफ मूव हुआ और सेकेंड टारगेट 8712 ये भी अचीव हुआ। कुछ समय यहाँ पर एक पॉज लिया था, हालांकि जैसे ही ये भी लेवल ब्रेक हुआ तो nifty इंडेक्स और भी तेजी से टुवर्ड साउथ की तरफ मूव हुआ। तो कल भी काफ़ी एक्यूरेट लेवल साबित हुए। तो हो सके तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो कल के प्लान के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट 87 पॉइंट्स का ट्रेड करने का मौका था और 10 लॉट्स के हिसाब से अगर ट्रेड करते तो अराउंड 65,250 का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था। तो ये था कल के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। जो नए सब्सक्राइबर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं trading fab के बारे में एक क्विकली इंट्रो देना चाहूँगा। trading fab एक ऑथोराइज पार्टनर है Discount Brokerage Firms का, जैसे कि zerodha है, upstox है, 5Paisa है। अगर आप इन तीनों में से कोई एक ट्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रेफरल आईडी के अंडर अगर आप ओपन करते हैं तो आपको हमारी जो इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री में मिल सकती है। उसके लिए आपको करना क्या है, जस्ट यहाँ अप्लाई here के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ये वेब पेज ओपन होगा तो आपके यहाँ पर डिटेल्स आपको एंटर करने हैं, तो online process शुरू हो जाएगी। एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है तो। अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो क्लाइंट आईडी है वो आपको हमें इस नंबर पे कॉल करके कंफर्म करना है ताकि हम आपको इंट्राडे प्रीमियम मेंबरशिप में ऐड कर सकें। तो ये एक छोटा इंट्रो था trading fab के बारे में। तो सबसे पहले global markets के हालात देख लेते हैं, फिर nifty के चार्ट के ऊपर चलेंगे। कल यूएस मार्केट में भी ज़बरदस्त पैनिक का माहौल कंटिन्यू होते हुए दिखाई दिया। नास्डैक करीब 344 पॉइंट की गिरावट के साथ बंद हुआ। यूरोपियन मार्केट्स ओपन होते ही लाल निशान में ट्रेड कर रहे थे। आज एशियाई बाज़ारों में भी पैनिक दिखाई दे रहा है। SGX Nifty almost 400 points की गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है। चाइना मार्केट में भी 500 पॉइंट्स की गिरावट देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल एशियाई बाज़ार भी अभी लाल निशान में इस वक्त ट्रेड कर रहा है। और डाउ फ्यूचर की बात करें तो 800 ऑलमोस्ट 800 पॉइंट्स की गिरावट इस समय दिखा रहा है। तो ग्लोबल बाजार में भी पैनिक भरा माहौल है। चलते हैं nifty के चार्ट के ऊपर। ये वीकली चार्ट से शुरू करते हैं।
यह है nifty इंडेक्स का वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में जैसे कि 61.8% का मेजर सपोर्ट था। एज पर मंथली चार्ट देखे तो यहाँ ये 100 EMA आ रहा था। फिर लास्ट स्विंग हाइज यहाँ पर जो बने थे ये स्विंग हाइज, तो इसका रेजिस्टेंस लेवल भी 9000 के पास आ रहा था, लेकिन कल ये भी ब्रेक हुआ। हालांकि मंथली चार्ट पे देख रहे हैं हम, अभी तक मंथ ख़त्म नहीं हुआ है, तो कहाँ पर क्लोज देगा ये कह नहीं सकते। वीकली चार्ट में देखें तो ये लास्ट वीक का ये जो कैंडल बना था, ये हैमर टाइप जैसे कैंडल बना था, जो लो बना के इसने रिकवरी दिखाया था। तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यहाँ से अभी रिकवरी हो, लेकिन ये जो कैंडल बना है इसका हाई जब तक ब्रेक नहीं करता तब तक कंफर्मेशन नहीं आता। तो जैसे ही इसका लो यहाँ से ब्रेक हुआ है तो ये और टूवर्ड साउथ की तरफ तेज़ी से मूव हो सकता है। अगर डेली चार्ट में अगर कैंडल स्टिक पैटर्न को देखें हैमर को, तो इसका हैमर जब भी पैटर्न फॉर्म होता है तो एक बाउंस बैक होने की उम्मीद होती है, लेकिन जब उसका लो ब्रेक करता है तो और तेज़ी से ये टूवर्ड साउथ की तरफ आता है। ऐसा हमें डेली चार्ट्स में भी दिखाई दिया है। ये एक, ये दो, यहाँ पर ये तीसरा, ये फोर्थ। जैसे ही हैमर कैंडलस्टिक का लो ब्रेक करता है, यानी ये लो, तो और nifty इंडेक्स टूवर्ड साउथ की तरफ तेज़ी से आता है। तो जब लो ब्रेक करता है तो चांसेस होते हैं कि और तेज़ी से टूवर्ड साउथ की तरफ हमें ये मूव होता हुआ दिखाई दे। अभी इसका हाई लेवल और इसका लो लेवल हम ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन को पकड़ के चल रहे थे, तो अभी इसका लो ब्रेक कर दिया है nifty इंडेक्स ने। तो अभी next support as per Fibonacci retracement level यहाँ पर 8148 का होगा, जो कि हमें यहाँ पर ये मंथली चार्ट है। मंथली चार्ट में एक स्विंग लो बना था, माइनर स्विंग लो बना था, 20 EMA को सपोर्ट लेके बाउंस बैक हुआ था पास्ट में। तो इसका लो अराउंड 7900 के पास आ रहा है। तो एक यहाँ पर ये सपोर्ट जोन बन सकता है, माइनर सपोर्ट है, लेकिन जैसे कि प्रेशर दिखाई दे रहा है global markets में, ये भी ब्रेक हो सकता है। अगर ये ब्रेक होता है तो नीचे लास्ट एक स्विंग लो का सपोर्ट होगा 6825 के पास। तो ये नेक्स्ट सपोर्ट के लेवल्स हो सकते हैं nifty इंडेक्स के लिए। पैनिक भरा माहौल है, शॉर्ट सेलिंग का ये व्यू बना के चलते nifty के वीकली मंथली चार्ट में, माफ़ कीजिए 60 मिनट के चार्ट में क्विकली इंट्राडे लेवल्स को आइडेंटिफाई करेंगे। हो सकता है आज गैप डाउन ओपनिंग हो, तो अगर ये पिवट पॉइंट का S1 का ये जो लेवल है 8208 के पास, इसको अगर ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं। तो तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 8093 ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और सेकंड टारगेट होगा पिवट पॉइंट का 7947, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। और अगर काफ़ी एक्सट्रीम गैप डाउन ओपन होता है तो वेट एंड वॉच करें, आज के लिए ट्रेड ना करें, काफ़ी वोलेटाइल मार्केट हो सकता है, एक्सपायरी का दिन है तो कॉशियस रहिए। और अगर ऊपर टुवर्ड साउथ की तरफ मूव करता है तो यहाँ से जो लास्ट वीक एक बाउंस बैक आया था, एक बॉटम बना के बाउंस बैक दिखाया था, तो उसका लेवल ऑलमोस्ट पिवट पॉइंट के लेवल के पास आ रहा है। तो इसको अगर ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए यहाँ पर बाय पोजीशन बनाए और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 8737, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और सेकंड टारगेट होगा 8837, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। तो ये है आज के लिए nifty के लिए इंट्राडे लेवल्स। अगर आपको ये वीडियो एनालिसिस अच्छा लगा हो तो please hit the like button, share करें, कमेंट करें, आपके दोस्तों के साथ भी इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर शेयर करें। So thank you very much and happy trading.